How to delete Google Meet account permanently. So so, इस मेथड एंड प्रोसेस को किस तरीके से अप्लाई Google Meet का अकाउंट है उसे आपको किस तरीके से डिलीट करना है। वेल, बेसिकली यहाँ पर अगर कहूँ तो इसमें <laughs> पहली बात तो आपको अकाउंट क्रिएशन की ज़रूरत ही नहीं है और ना ही आपको ACCOUNT DELETE करने की ज़रूरत है। तो ये कैसे मैं आपको बता दूँ। बेसिकली जो Google Meet एप्लीकेशन है ये बहुत ही ज़्यादा यूज़फुल एंड अमेजिंग एप्लीकेशन है और ये कम्प्लीटली अल्टरनेटिव है 95% जूम ऐप एप्लीकेशन का। You guys are already know कि जो जूम ऐप है वो 2020 में काफ़ी ज़्यादा ट्रेंड में है बिकॉज उस एप्लीकेशन का यूज़ 2020 में बहुत ही ज़्यादा हो रहा है और उस एप्लीकेशन के बाद गूगल ने भी अपना एक न्यू प्रोडक्ट लॉन्च किया है जो कम्प्लीटली अल्टरनेटिव है जूम एप्लीकेशन का, which is Google Meet application. तो ये एप्लीकेशन एक तरीके से बहुत ही ज़्यादा यूज़फुल है और जूम ऐप की तरह इस एप्लीकेशन का भी बहुत सारे यूज़र्स घर बैठे-बैठे यूज़ कर रहे हैं। और यहाँ पर इस एप्लीकेशन के तो अपना online meeting, online business meeting, online का कोचिंग और ऑनलाइन क्लासेस अपना कंप्लीट करें इस Google Meet के थ्रू। और यह पे कि जूम ऐप और Google Meet दोनों में बस कंपैरिजन इतना ही कि जूम ऐप में आपको सब्सक्रिप्शन परचेस करना पड़ता है उसे यूज़ करने के लिए, उसके एडवांस फीचर को यूज़ करने के लिए। लेकिन Google Meet में आपको ऐसा कुछ भी करने की ज़रूरत नहीं है। आप फ्री में Google Meet एप्लीकेशन का यूज़ करके मीटिंग ज्वाइन कर सकते हैं, अपना video business meeting video calling आप कॉन्फ्रेंस में आप कंप्लीट कर सकते हैं। बट यहाँ पर आपको ऐसा है, जूम ऐप को अगर मैं कंपेयर करूँ Google Meet के साथ में, तो जूम ऐप में आपको अपना ACCOUNT DELETE करना होता है, एक एक, एक स्टेप ऑर्गेनिक सा प्रोसेस होता है उसे डिलीट करने का। लेकिन Google Meet में ऐसा कुछ भी नहीं है, आप इजीली अपना Google Meet का ACCOUNT DELETE कर सकते हैं। बट नॉर्मली कहो तो इसमें आपको ACCOUNT DELETE करने की ज़रूरत ही नहीं, बिकॉज इसमें अकाउंट क्रिएट ही नहीं होता है। Google Meet में आपको लॉगिन करने के लिए जो भी आपका गूगल अकाउंट का जो ईमेल आईडी है, उस ईमेल आईडी को आपको Google Meet से लिंक कर देना। जब भी आप Google Meet एप्लीकेशन को आप इंस्टॉल करेंगे, फर्स्ट टाइम जब आप ओपन करेंगे तो फर्स्ट आपको शो होगा ईमेल आईडी, जो गूगल अकाउंट आपका, जो गूगल अकाउंट का ईमेल आईडी वो आपको डायरेक्टली फर्स्ट ऑप्शन शो होगा। उस, इस ईमेल आईडी पे आपको क्लिक करना है और उसके बाद आप डायरेक्टली अपने Google Meet अकाउंट में लॉगिन हो जाएंगे। और वही, वही एक तरीके से प्रोसेस है अकाउंट क्रिएशन का, यानी कि जो गूगल अकाउंट का जो ईमेल आईडी है उसी के, उसी से आपको Google Meet के अकाउंट को लिंक कर देना और आपको Google Meet में अकाउंट क्रिएट हो जाता है। लेकिन जब बात करें इसे ACCOUNT DELETE करने की, तो डिलीट करने का भी इसका कोई प्रोसेस नहीं है। तो यहाँ पर ऐसा कोई ऑर्गेनिक सा प्रोसेस नहीं है कि आपको Google Meet के अकाउंट को डिलीट करना है, ऐसा कुछ लॉन्ग प्रोसेस है। सिंपल सा जो एप्लीकेशन है Google Meet का, उसे आपको अनइंस्टॉल कर देना है। अनइंस्टॉल कर दिया, दैट मीन्स जो आपका जो Google Meet का अकाउंट है वो डिलीट हो गया।
That's it, यही सिंपल सा प्रोसेस है और इसी सिंपल मेथड का यूज़ करके आपको Google Meet का ACCOUNT DELETE करना है। इसमें डिलीट नहीं होता है। अगर जब भी आप Google Meet के अकाउंट को यूज़ नहीं करना चाहते परमानेंटली बेसिस पे, सिंपली जो Google Meet का एप्लीकेशन है अपने मोबाइल में उसे अनइंस्टॉल कर दीजिए। आप ऑटोमेटिकली उस लिंक से Google Meet के अकाउंट से आप साइन आउट हो जाएंगे परमानेंटली बेसिस पे। अगर आपको फिर से अकाउंट क्रिएट करना तो वही फिर से इंस्टॉल करना है, गूगल अकाउंट के ईमेल आईडी से आपको लिंक करना है और आप फिर से लॉगिन हो जाएंगे। फिर से डिलीट करना है तो बस एप्लीकेशन को आपको अनइंस्टॉल कर देना, तो ऑटोमेटिकली आपको Google, Google Meet का जो अकाउंट है वो भी एक तरीके से साइन आउट ही हो जाएगा। I mean एक तरीके से इसमें अकाउंट होता ही नहीं है, डिलीट भी आप नहीं कर सकते, तो डायरेक्टली आपको एप्लीकेशन को अनइंस्टॉल कर देना है और वही एक तरीके से Google Meet में अकाउंट डिलीटेशन का प्रोसेस है।